नमस्ते, मैं हूँ doctor Suresh, teacher education simplified channel में आपका स्वागत है। यह वीडियो है पाँच मिनट में कैसे बनाए एक डिजिटल लेसन, online lesson. इसके लिए हमें जाना होगा गूगल में, आप सर्च कीजिए blendspace. Blendspace के बाद आपके पास ये जो रिजल्ट आएगा उस पर क्लिक करके आप यहाँ आएंगे। तो blendspace में हम ऑनलाइन लेसन तैयार करते हैं। यहाँ रिसोर्सेज सारे अवेलेबल होते हैं, हमें सिर्फ रिसोर्सेज एक एकत्र करके कंपाइल करके उसको लेसन बनाना है। ये लेसन स्टूडेंट को शेयर करने के बाद स्टूडेंट्स का भी अकाउंट यहाँ पे होना ज़रूरी है। तो आप यहाँ जो इसके लिए टीचर्स को भी पहले अकाउंट क्रिएट करना होगा। तो ज्वाइन फ्री पे क्लिक कीजिए, रोल डिफाइन कीजिए और ये जो सारे डिटेल्स है वो भरिए। आपके स्टूडेंट्स कौन से है, लेवल कौन सी है, सब्जेक्ट क्या है। इसका फ़ायदा ये होगा कि यहाँ पर वेबसाइट पे जितने भी रिसोर्सेस इस लेवल के लिए, इस सब्जेक्ट के लिए अवेलेबल है, उस सब्जेक्ट के रिसोर्सेस यहाँ पे अवेलेबल हो जाएंगे। तो यहाँ पे आप रजिस्टर कीजिए, आपका ईमेल और डालेंगे तो आपके ईमेल पर एक लिंक आएगी, उस लिंक को वेरीफाई करके आपका अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो जाएगा। तो साइन अप के बाद अब मैं लॉगिन करूँगा पासवर्ड की मदद से। इस तरह का डैशबोर्ड आएगा और हमें यहाँ अलग-अलग जो लेसन्स है यहाँ पर अलग टीचर्स ने तैयार किए हुए वो यहाँ पर हम देख सकते हैं। तो यहाँ पहले क्लास नेम डालिए, जैसे मैंने डाला जियोग्राफी और लेवल। तो हमारे जो भी हम लेसन का क्रिएट करेंगे तो वो सारे उस स्टैंडर्ड के हिसाब से ऑर्गेनाइज रहेंगे। आप इनको फोल्डर भी कह सकते हैं। यहाँ पे करना है न्यू लेसन पे क्लिक करना है। अगर आपको पावर पॉइंट पता है तो ये भी उतना ही आसान है। पावर पॉइंट में जिस तरह से अलग-अलग प्लेस होल्डर होते हैं स्लाइड में, उस तरह से प्लेस होल्डर यहाँ पर है। तो ये पूरे यहाँ पर अवेलेबल होता है। तो पहले हम करेंगे लेसन का टाइटल सोलर एक्लिप्स, ये हो गया लेसन का टाइटल। और सबसे पहले मैं चाहूँगा यहाँ पर एक कुछ टेक्स्ट हो, तो मैंने टेक्स्ट पे क्लिक कर दिया। तो जिस तरह का एम एस वर्ड का बार्स होते उसी तरह से यहाँ आ गए। तो मैं यहाँ पर जो भी मुझे टाइप करना है मैं अपना खुद का कंटेंट यहाँ पर टाइप कर सकता हूँ। तो मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया है। अब ये पहला पेज तैयार हो गया लेसन का इस तरह से। फिर दूसरा आ, दूसरी स्लाइड पे जाता हूँ। यहाँ पे मुझे क्या करना है ड्रॉप रिसोर्सेस में। तो अब ये तो पहला हो गया कि हम यहाँ पे अपना खुद का कंटेंट टाइप कर सकते हैं। इसको हम डिलीट कर सकते हैं, फिर से एडिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें अलग अलग रिसोर्सेज चाहिए। अब यहाँ से blenderspace की जो रिसोर्स फुलनेस है यहाँ से दिखती है। हमें यहाँ पे आइए और ये सारे टूल बार हमें सर्च करना है। तो हम ज़रूरी नहीं कि हमें सारे रिसोर्सेज खुद टाइप करने होंगे, हम यहाँ से भी ले सकते हैं, यहाँ से भी इंसर्ट कर सकते हैं। अगर हम डायरेक्ट सर्च करते हैं तो यहाँ पर अगर किस पहले इस वेबसाइट पर कुछ टीचर्स ने किए हुए जो प्रेजेंटेशन होके वो यहाँ पर हमें देख सकते हैं। कुछ फ्री होते हैं, कुछ की प्राइस होती है। तो अगर हम वहाँ पे क्लिक करते हैं तो हम उसी तरह का ये जो रिसोर्स है, ये रिसोर्स हम यहाँ से कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। इस तरह से उठा के अगर हम यहाँ पे इसको रख सकते हैं तो ये पूरा प्रेजेंटेशन उस टीचर का जो है मैंने यहाँ पे ले लिया है। फिर हम चाहेंगे अगर वीडियो कुछ सर्च करना है तो हम वीडियो सर्च करेंगे यूट्यूब पर। चलो तो यूट्यूब का नहीं हुआ, यूट्यूब ने शायद अलाउ नहीं किया। अब ये मान लीजिए ये रिसोर्सेस है, मैं ये चाहता हूँ ये पूरा डेफिनेशन यहाँ पे आ जाए, तो मैंने सिर्फ ड्रैग और ड्रॉप यहाँ पे कर दिया। अब मैं चाहता हूँ कुछ इमेज आ जाए, तो मैंने गूगल सर्च पे क्लिक किया तो गूगल में से जो इमेज आई मैंने उठा के यहाँ रख दी। तो एक एक स्लाइड यहाँ पर तैयार हो रही है। इस तरह से हमारा लेसन पूरा तैयार हो रहा है। अच्छा, इसका अगर कॉपीराइट का कुछ इशू हुआ तो वो इमेजेस यहाँ से हट जाती है, यहाँ पर आती नहीं है, प्रीव्यू में नहीं दिखती है। इसके सिवा हम कुछ लिंक भी इंसर्ट कर सकते हैं या फिर हम कुछ इसी वेबसाइट से कुछ रिसोर्सेस ला सकते हैं, गूगल ड्राइव से ले सकते हैं या फिर कंप्यूटर से भी अपलोड कर सकते हैं चूज। तो इस तरह से हमारे फाइव स्लाइड्स हो गए हैं। इसके बाद हमें इसको प्ले करके देखना है। इस तरह से स्टूडेंट्स को दिखने वाले हैं जो हमने टाइप किया है। दूसरी जो स्लाइड थी, अब कर आपको याद होगा कि वो किसी टीचर का पीपीटी था इसी साइड से, लेकिन वो शायद बड़ा इसलिए यहाँ नहीं दिख रहा है, आप देख सकते हैं। तो ये प्रीव्यू में हमें पता चल जाता है कि जो हमने लेसन बना रहे हैं वो लेसन ठीक चल रहा है या नहीं चल रहा है। इस तरह से ये विकीपीडिया का पेज आ गया है जो मैंने इंसर्ट किया था, और ये डायग्राम भी यहाँ पे आ गया है। जैसे ये यहाँ से आप एक एक देख सकते हो कौन से उसी सीक्वेंस में इसको बंद कर दिया प्रीव्यू को। अब ये प्रेजेंटेशन वाला यहाँ पर लार्ज फ़ाइल दिखा रहा था तो इसको यहाँ से डिलीट कर देते। देखिए यहाँ से ये डिलीट हो गया। अच्छा यहाँ पे एक और क्विज का भी एक ऑप्शन है जो मैं बताना भूल गया। यहाँ पे हम क्वेश्चन भी टाइप कर सकते हैं और उसके ये यहाँ पे राइट आंसर लिखे उसके बाद में आप इसमें क्विज भी ऐड कर सकते हैं। Question number one, question number two, इस तरह से हम यहाँ पे क्वेश्चन ऐड करके डन कर सकते हैं। तो इस तरह क्विज भी इसमें ऐड हो सकता है। जब स्टूडेंट करेंगे, ओपन करेंगे लिंक, तो उनको भी इसी तरह से इंटरफेस दिखाई देगा और वो जब प्ले करेंगे तो उनको इस तरह से ही दिखाई देगा। वो यहाँ पे कुछ कमेंट कर सकते हैं उन्होंने देखने के बाद, और वो कमेंट्स हम आ, हम अपने लॉगिन से देख सकते हैं। अब ये लेसन हो गया जैसे कि, तो यहाँ पे एक अलग अपॉर्चुनिटी भी जाते जाते दिखा दे, तो यहाँ पर हम आप जॉब के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। आपका एज ए टीचर आपका सीवी आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं, आपके करियर प्रेफरेंस दे सकते हैं। तो यहाँ से आपको जॉब सर्च भी मिल सकता है और हो सकता है इसी वेबसाइट पर जो अपलोड किए हुए लेसन है इस तरह के लेसन भी आप अगर आपके बनते हैं अच्छे तो उसकी भी प्राइस रख के उसका भी परसेंटेज आपको दिया जा सकता है। तो ये एक एडिशनल अपॉर्चुनिटी इस टी एस डॉट कॉम पर है, जिसको हम blendspace फैसिलिटी हम उसका यूज़ कर रहे हैं। तो इस तरह से पाँच मिनट में हम अपना डिजिटल लेसन पूरा कर सकते हैं। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।